जयपुर से बड़ी खबर है। कांवटिया अस्पताल में महिला के खुले में प्रसव से जुड़ा ये प्रकरण है। रेजिडेंट के निलंबन को वापस लेने की मांग को लेकर लगातार लोगों में आक्रोश बढ़ रहा है, रेजिडेंट्स में आक्रोश बढ़ रहा है। जयपुर समेत प्रदेश भर के रेजिडेंट्स ने आज भी कार्य बहिष्कार किया और इस दौरान रेजिडेंट्स को मनाने के लिए प्रशासन के स्तर पर वार्ता हुई, लेकिन वार्ता में दिए गए बिंदुओं पर रेजिडेंट डॉक्टर्स आज भी सहमत नहीं हुए और आखिरकार जो बातचीत थी वो बेनतीजा साबित हुई, खत्म हुई। कार्य बहिष्कार फिलहाल के लिए जारी रहेगा। प्रदेश की मेडिकल व्यवस्थाओं की बैकबोन कहा जाता है रेजिडेंट्स को, और ऐसे में कांवटिया अस्पताल से जो महिला के खुले में प्रसव का वाकया सामने आया था, हालांकि कार्रवाई उसको लेकर की गई, टीम गठित की गई, लेकिन रेजिडेंट्स का यह आरोप है कि सिर्फ रेजिडेंट्स पर कार्रवाई करके इस मामले से इतिश्री कर ली गई, जबकि इस मामले में भूमिका कई बड़े डॉक्टर्स की भी गंभीर थी और संदिग्ध थी। रेजिडेंट्स के निलंबन को वापस लेने की मांग को लेकर आक्रोश बढ़ रहा है। 3 रेजिडेंट डॉक्टर्स पर कार्रवाई की गई और इसको लेकर के बातचीत आज हुई, लेकिन किसी निष्कर्ष तक नहीं पहुंच पाई। विकास हमारे साथ जुड़ चुके हैं। विकास, बैकबोन कहे जाते हैं रेजिडेंट डॉक्टर्स प्रदेश में मेडिकल व्यवस्थाओं की, लेकिन लगातार इस बात को लेकर कि फेयर कार्रवाई नहीं हुई, उनका कार्य बहिष्कार आज बातचीत के बाद भी जारी रहेगा, ऐसी जानकारी सामने आ रही है। क्या पूरी अपडेट इसको लेकर?
बिल्कुल, रेजिडेंट्स का कार्य बहिष्कार जो है लगातार भी जारी है और इस बीच में पहली बार वार्ता का दौर शुरू हुआ और लेकिन जिन बिंदुओं पर बातचीत हुई है वो बिंदुओं पर बातचीत सहमति नहीं बन पाई है, जिसके चलते रेजिडेंट्स ने जो कार्य बहिष्कार जो है उसको रेगुलर रखने का निर्णय किया है। और इसका सीधा असर जो, क्योंकि आज से देखिए पूरे प्रदेश भर के रेजिडेंट जो है कार्य बहिष्कार की राह पर चले गए हैं, संपूर्ण कार्य बहिष्कार जो है उनका शुरू हो गया, तो इसलिए अब जो दिक्कतें हैं वो अस्पतालों में बढ़ना शुरू हो गई है और इसी वजह से आज वार्ताओं का दौर शुरू हुआ, लेकिन जो दौर है उस दौर के अंदर कहीं पर भी अभी तक डेडलॉक टूटता नजर नहीं आ रहा है। जी
लेकिन विकास, इससे जुड़ी हुई एक और जानकारी है, क्योंकि अब कहीं ना कहीं जो आंदोलनरत रेजिडेंट्स हैं उन पर कार्रवाई की भी बात सामने आ रही है कि लगातार जो आंदोलन कर रहे हैं बावजूद इसके कि जरूरत इस समय अस्पतालों में उनकी ज्यादा है, कार्रवाई उन पर हो सकती है। इसको लेकर प्रशासन ने चेतावनी पत्र जारी किया है एक।
हाँ देखिए, बिल्कुल प्रशासन ने चेतावनी पत्र जारी कर दिया। चेतावनी पत्र जारी करने के साथ ही ये भी डायरेक्शन दे दिया है कि जो सेवा नियम है उन सेवा नियमों के तहत अगर रेजिडेंट काम पर नहीं लौटते हैं तो उन पर कार्रवाई शुरू की जाएगी। जी।
ठीक है विकास, शुक्रिया आपका हमारे साथ जुड़ने के लिए, पूरी जानकारी के लिए। तो दर्शकों को एक बार फिर से बता दें, क्योंकि आंदोलनरत रेजिडेंट्स पर कार्रवाई की गाज भी गिर सकती है। एसएमएस मेडिकल कॉलेज प्रशासन ने इसको लेकर बाकायदा एक चेतावनी पत्र जारी किया है, जिसमें सभी सीनियर रेजिडेंट्स और सेवारत कैडर से पीजी कर रहे रेजिडेंट्स के लिए चेतावनी पत्र है।
सभी आंदोलनरत डॉक्टर्स को पीजी डिग्री के अनुबंध पत्र की शर्तें, उनकी ओथ को याद दिलाया गया है और इस अनुबंध पत्र की शर्तों के हिसाब से रेजिडेंट्स को निलंबन की चेतावनी भी इस चेतावनी पत्र के माध्यम से दी गई है। कॉलेज के प्राचार्य डॉक्टर राजीव बगरहट्टा ने ये चेतावनी पत्र जारी किया। दूसरी ओर जो बातचीत थी वो बेनतीजा साबित हुई और उसको लेकर के रेजिडेंट्स का यही कहना है कि जब तक फेयर कार्रवाई नहीं होती, उनकी बिंदुओं पर बातचीत निष्कर्ष तक नहीं पहुंचती, आंदोलन जारी रहेगा।